तो स्टार्ट कर लूँ, सब सेट है? तो अगर आपको वेब डेवलपमेंट के अंदर आना है तो हर कोई यही कहेगा कि आप frontend से अपनी जर्नी स्टार्ट करो, क्योंकि frontend को सीखना बहुत ईजी है और इसके अंदर काफ़ी ईजिली आपको जॉब मिल जाएगी। लोगों का यह कहना काफ़ी हद तक ठीक भी है, क्योंकि आप बहुत कम समय में चीज़ों को सीख कर एक Frontend Developer बन सकते हो और एक अच्छी सी जॉब ले सकते हो। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरह से आपको अपनी frontend जर्नी स्टार्ट करनी है। आपको इंटरेस्ट है इस फील्ड के अंदर तभी आपने इस वीडियो को ओपन किया है। अगर आपको इंटरेस्ट नहीं होता तो आप ओपन नहीं करते इस वीडियो को, है ना। खाली फकड़ का टाइम तो हमारे पास पड़ा नहीं है कि हम कहीं पर भी टाइम पास कर लें, है ना। हम चाहते हैं कि हम चीज़ों को ग्रैब करें, अच्छी अच्छी चीज़ें सीखें, अच्छी अच्छी नॉलेज लें। तो आज मैं आपको स्किल्स बता देता हूँ कि अगर आपको Frontend Developer बनना है तो किस तरह से आप बन सकते हो। मैंने भी अपनी जर्नी Frontend Developer से स्टार्ट की थी और आज मैं एक फुल स्टैक developer हूँ, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपने frontend की स्किल सीख ली तो आप फ्यूचर में उसको चेंज नहीं कर सकते। आप धीरे धीरे और चीज़ें सीख के अपनी जो पोजीशन है उसको इंक्रीज कर सकते हो, लेकिन अपनी जर्नी आप frontend से स्टार्ट करोगे ना तो वो ईजी रहेगा, क्योंकि आप जल्दी से चीज़ों को सीख जाओगे और एक जॉब ले लोगे। तो frontend के लिए सबसे पहली और जो फाउंडेशन होती है वह है एचटीएमएल। आपको पूरा एचटीएमएल नहीं पढ़ना है, आपको बेसिक बेसिक टैग्स देखने, ठीक है। आपको पता होना चाहिए ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं, इनलाइन क्या होते हैं, आपको पता होना चाहिए कि सिमेंटिक एलिमेंट्स कौन से होते हैं, नॉन सिमेंटिक एलिमेंट्स क्या होते हैं, और आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन सा टैग किस काम के लिए आ रहा है। जैसे कि हेड टैग हम क्यों यूज़ करते हैं, बॉडी टैग हम क्यों यूज़ करते हैं, अगर कोई बाहर की लाइब्रेरी है या कोई सीएसएस है जो एक्सटर्नल में है उसको हम किस तरह से लिंक करते हैं और कहाँ पर हम उस लिंक को डालते हैं हमारे एचटीएमएल में, तो वो सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए। इसके बाद जो सेकेंड फाउंडेशन आती है वो है सीएसएस। एचटीएमएल की मदद से आप एक तरह से बोल सकते हो कि पर्टिकुलर वेबसाइट का आप एक स्ट्रक्चर तैयार करते हो, एक ढांचा तैयार करते हो, और सीएसएस की मदद से आप उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को, ऑब्जेक्ट को एक डिजाइन देते हो, एक आकार प्रदान करते हो, है ना, सुंदर बनाते हो। तो सीएसएस मदद करता है हमारे वेब पेज को डिजाइन करने के लिए, उसको सुंदर बनाने के लिए। तो सीएसएस के अंदर आपको पता होना चाहिए कि किस तरह से हम आईडी को फैच करते हैं, क्लास को फैच करते हैं, एंड किस तरह से हम अपनी प्रॉपर्टीज लिखते हैं। आपको डिस्प्ले की सारी प्रॉपर्टीज मालूम होनी चाहिए, जैसे फ्लैक्स हो गया, ग्रिड हो गया, इस तरह से। आपको पोजीशन के बारे में पता होना चाहिए, एब्सोल्यूट हो गया, रिलेटिव हो गया, स्टैटिक हो गया, फिक्स हो गया। और आपको साथ ही ये भी मालूम होना चाहिए कि स्यूडो सेलेक्टर क्या होते हैं, स्यूडो एलिमेंट्स क्या होते हैं। और हाँ, मेन चीज आती है मीडिया क्वेरी। आपको मीडिया क्वेरी के बारे में पता होना चाहिए। मीडिया क्वेरी की मदद से हम हमारी वेबसाइट को रिस्पॉन्सिव बनाते हैं, जैसे कि टैबलेट में किस तरह से हमारी वेबसाइट दिखेगी, मोबाइल के अंदर किस तरह से दिखेगी, तो उस पर्टिकुलर चीज़ का हम अलग से कोड लिखते हैं मीडिया क्वेरी के अंदर, तो आपको वो भी मालूम होनी चाहिए। इसके बाद जो तीसरी फाउंडेशन आती है वो है जावास्क्रिप्ट। देखिए एचटीएमएल और सीएसएस इतने हार्ड एंड फास्ट नहीं है, आप इनको ईजिली कर लोगे, लेकिन जो मेन प्रॉब्लम आती है, जो डिफिकल्ट टास्क होता है, वो है जावास्क्रिप्ट। जावास्क्रिप्ट में काफ़ी बच्चे और काफ़ी ट्रिकी होती है जावास्क्रिप्ट ना, तो इसमें काफ़ी लोग फंस जाते हैं। तो आपको फंसने वाला काम नहीं करना है, आपको स्टार्टिंग में एकदम बेसिक लेवल वाली जावास्क्रिप्ट पढ़नी है। जैसे कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, फॉर लूप क्या होती है, एरे क्या होते हैं, ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, एंड किस तरह से हम डोम मैनिपुलेशन करते हैं यूजिंग जावास्क्रिप्ट। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बताऊं, जैसे कि आपके एचटीएमएल में एक डिव है और आपने उसको एक आईडी दे रखी है। अब मुझे क्या करना है, मुझे जावास्क्रिप्ट की मदद से उस आईडी को फैच करना है और जावास्क्रिप्ट की मदद से उस डिव के अंदर कंटेंट डालने हैं। तो ये हो गया डोम मैनिपुलेशन। तो ये आपको आना चाहिए, यानी कि आपको एचटीएमएल के अंदर कुछ नहीं करना है, आपको जावास्क्रिप्ट की मदद से ही सारी चीजें कंट्रोल करनी है, डायनामिक बनाना है पेज को। तो आप जावास्क्रिप्ट के अंदर डोम मैनिपुलेशन कीजिए। तो इतना ही आपको करना है। इसके बाद एडवांस लेवल पे हम जाएं तो आपको एक फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी आनी चाहिए। आज के टाइम में अगर मैं बताऊं जो मार्केट डिमांड कर रहा है वो है रिएक्ट जेएस। रिएक्ट जेएस एक frontend लाइब्रेरी है जो कि बेस्ड है जावास्क्रिप्ट के ऊपर। अगर आपको जावास्क्रिप्ट आता है तो आप रिएक्ट जेएस को आसानी से कर लोगे। रिएक्ट जेएस की मदद से हम क्या करते हैं, एक सिंगल पेज एप्लीकेशन बनाते हैं जिसमें हम इधर उधर जाएं तो हमारा पेज रिलोड ना हो। तो आप रिएक्ट जेएस भी सीख सकते हो, लेकिन मेरा पर्सनल सजेशन रहेगा कि आप पहले HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट कीजिए, उसके बाद आप रिएक्ट जेएस सीखें। अदरवाइज आप कंफ्यूज हो जाओगे और फ्रस्ट्रेशन के मारे इस फील्ड को ही छोड़ दोगे। तो इससे अच्छा है कि आप पहले बेसिक लेवल अपने फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कर लें, उसके बाद एडवांस चीज़ों पे मूव फॉरवर्ड करें, क्योंकि रिएक्ट जेएस बहुत वास्ट है, है ना। अगर आप एक बार घुस गए ना तो बाहर आने का कोई रास्ता नहीं है। तो पहले चीज़ें मजबूत कर लो, फाउंडेशन मजबूत कर लो, उसके बाद उस पर बिल्डिंग बनाओ, कोई दिक्कत नहीं आएगी। और हाँ, एक चीज़ मैं बताना भूल गया, जावास्क्रिप्ट की एक और लाइब्रेरी है या फ्रेमवर्क आप उसको बोल सकते हो, जेक्वेरी, है ना। तो जेक्वेरी के अंदर क्या होता है कि वो जावास्क्रिप्ट का जो इतना बड़ा सिंटेक्स होता है ना, उसको आप इतने में लिख सकते हो। जैसे कि मुझे कोई एक आईडी गेट करनी है तो मैं लिखूंगा document dot get element by ID और आईडी का नाम। तो जेक्वेरी के अंदर क्या होता है, आपको डॉलर का सिंबल लिखना होता है और पैरेंथेसिस के अंदर उस पर्टिकुलर आईडी का नाम लिखना रहता है। तो जेक्वेरी क्या करता है, जावास्क्रिप्ट के कोड को थोड़ा छोटा कर देता है। तो आप जेक्वेरी भी कर सकते हो। तो कौन-कौन Frontend Developer की जर्नी आज से स्टार्ट कर रहा है, मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर दीजिए।